इस वीडियो में आपको बताने वालों कैसे आप अपने स्मार्ट फोन को एक प्रोग्रामिंग मशीन में कनवर्ट कर सकते हैं यह बहुत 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 चलिए मैं दिखाता हूं क्या तो दोस्तों यह जो मेरे स्मार्ट फोन है वह एड्मी नोड 3 आप सब के पास जो आपको पता भी नहीं है। आपको जाना है प्ले स्टों पर आपको एक अप्लिकेशन डाउलओरर करना है capper pro event screen शेल्पे कलिक रिव्र्ट कर सकते हैं और फोन इस को ऐसं यह रहे इस आप्लिकेशन को उपन करना और अपना कोर फैस और का इंटरफेस और यहां आप जो भी कोड लिखेंगे उसका syntax जो होगा Linux के हिसाब से वह क्योंकि यह जो है gcc.out को support करता है और Linux के base के कारण होने के कारण Android Linux based है तो यह वैसे ही आप इसमें keyboard करने करके भी manually code लिख सकते हैं या फिर यहां पर काफी सारे project पहले से दिये हुए हैं तो आप उसे load करके उसमें कुछ changes करना चाहिक कर सकते हैं और उस code को go through कर सकते हैं तो यहां बहुत सारे codes हैं जो की data structure C, C++ available होते हैं आप अपना भी copy करके यहां पर उसे select करके read कर सकते हैं अब यहां पर इस code को आप simply compile भी करा सकते हैं और run भी करा सकते हैं यह code लिखा है पूरा syntax Linux based है तो make sure जो भी code आप लिख रहे होंगे वह Linux के perspective में हो तो यहां आपको करना क्या है आपको just click करना है उपर save पे फिर आपको click करना है compile पे जैसे compile finish हो जाए उसे run कराना यहां आ गया है enter the value of num तो हम इसे दे देते हैं 2-3 numbers के हिसाब से तो 3 numbers चली काफी रहेगा तो यह हमें enter कि 100 दबाया 78 और दबाता हूं 79 तो अब जो यह short करके मुझे बता रहा है shorter array is like 78, 79 then 100 इसी तरह से आपके पास और भी बहुत सारी data structure के programs इसमें preload मिल जाएंगे अगर आपने इसकी repository को net से download किया अब मैं ले चलता हूं आपको एक और example पर दूसरा example जो है वावल तो यह application program आपको help करता है किसी भी string में पैचानने के बारे में कि किस line में vowels present है और कितने तो यह रिका enter string तो मैं string ही लिख देता हूं और यह के मैंने type और इसने बता दिया कि string में एक आई है जो कि एक ही वावल के तौर पर मौझूद है इसलिए आपके पास यह बहुत सारे data structure बहुत सारे programs C or C++ के तो अगर आप exam के लिए जा रहे है इस इस बेस application for you I hope you like this video if you do don't forget to smash the like button I'll catch you guys in the next one Good bye